तो कल samsung india के अंदर अपना Galaxy A14 4G को लॉन्च कर दिया। Samsung Galaxy A14 5G तो लगभग जनवरी के ही मंथ में इंडिया के अंदर लॉन्च हो गया था, लेकिन 4G variant Samsung यहाँ पर मई के मंथ में लॉन्च किया। और अगर आप लोग देखिएगा तो सैमसंग का जो A14 4G है, इससे आप जितना दूर रहेंगे उतना आपके लिए ज़्यादा बेहतर होगा। सबसे पहले मैं इन दोनों मतलब A14 4G की प्राइसिंग बता देता हूँ। ये दो वेरिएंट के साथ इंडिया के अंदर लॉन्च किया गया है। चार जी बी चौंसठ जी बी आप लोगों को मिलेगा चौदह हज़ार रुपीज़ में और चार जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी आप लोगों को मिलेगा पंद्रह हज़ार रुपीज़ में, यानी कि A14 4G में आप लोगों को छः जी बी का ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। अब एक नज़र डाल लेते हैं इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशन के ऊपर। 6.67 इंचेस का आप लोगों को फुल एच डी प्लस का डिस्प्ले मिलेगा, जो कि जो कि सिक्सटी हर्ट्ज डिस्प्ले रहेगा। 50 मेगापिक्सल का आप लोगों को ट्रिपल कैमरा का सेटअप मिलेगा और 13 मेगापिक्सल का आप लोगों को सेल्फी कैमरा इस स्मार्टफोन में मिलने वाला है। पाँच हज़ार एम एच का बैटरी मिलेगा और ये स्मार्टफोन 10 वाट के चार्जर को सपोर्ट करता है, 10 वाट के फास्ट चार्जिंग को। तो 10 वाट के फास्ट चार्जिंग को आप लोग समझ सकते हैं कि कितना फास्ट होगा ये। और इंटरेस्टिंग बात ये है कि आपको चार्जर भी यहाँ पर अलग से परचेस करना होगा, आप लोगों को बॉक्स के अंदर चार्जर देखने को नहीं मिलेगा। एक्सिनोस का 850 का प्रोसेसर मिलेगा, एंड्रॉयड का 13 मिलेगा जो आज के टाइम में ऑलमोस्ट मिल रहा है, और 4 साल तक का आपको सॉफ्टवेयर का सपोर्ट मिलेगा। मेरा तो पहली बात है कहना कि 4 साल तक सॉफ्टवेयर सपोर्ट देके क्या लाभ जब फ़ोन चलेगा ही कुछ महीने, क्योंकि A14 4G यानी कि 4G आज के टाइम में जहां आप लोगों को हर एक ब्रांड 5G smartphone दस बारह हज़ार रुपये में प्रोवाइड कर रहा है, यहाँ तक कि बहुत सारे एरिया में 5G का नेटवर्क अवेलेबल हो गया है। ऑलमोस्ट 2023 के एंड तक मतलब पूरा ऑल ओवर इंडिया में 5G का नेटवर्क अवेलेबल हो जाएगा इस्तेमाल करने के लिए। और यहाँ पर सैमसंग क्या लॉन्च कर रहा है, 4G variant, और जिसकी प्राइसिंग और स्पेसिफिकेशन देखते हुए क्या ही कहना, यानी कि चौदह हज़ार रुपये में आज के टाइम में आप लोगों को 4G smartphone, वो भी बॉक्स में चार्जर भी नहीं मिलेगा। और चार्जर सपोर्ट कितना करता है, 10 वाट के चार्जर को, यानी कि मतलब बस लॉन्च करना था तो लॉन्च कर दिए, बाकी आप कस्टमर समझे और बायर समझे, मतलब उनको कोई लेना देना नहीं है। यही फ़ोन सैमसंग का A14 5G आप लोगों को ऑफर्स में तो साढ़े चौदह चौदह हज़ार रुपये इसमें मिल जाता है, तो फिर 4G लेने का क्या सेंस बनता है। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि अगर आप इन स्मार्टफोन्स को लेने का सोच रहे हैं तो इन इन स्मार्टफोन जितना दूर रहिएगा उतना आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा। मैं बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूँगा कि आज के टाइम में 2023 में जाके आप कोई भी ब्रांड का 4G smartphone लें, 5G smartphone लीजिए, आपके लिए ही ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि आपको लॉन्ग टर्म में एक अच्छा सपोर्ट मिलेगा। तो इसलिए अगर आप लोग फ़ोन लेने का सोच रहे हैं तो 4G smartphone तो आज के टाइम में दस हज़ार के ऊपर लीजिएगा ही मत, दस हज़ार के नीचे ले सकते हैं, दस हज़ार के ऊपर आपको 4G smartphone लेना ही नहीं है। और A14 4G से जितना दूर रहेंगे उतना आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि फ़ोन में कुछ भी हाईलाइटेड फीचर्स नहीं है। डिस्प्ले भी अगर सुपर एमोलेड डिस्प्ले दे देता तो एटलीस्ट बोल सकते थे कि चलो डिस्प्ले अच्छा दिया है यहाँ पर, लेकिन फ़ोन में कुछ भी अच्छा फीचर्स यहाँ पर सैमसंग ने नहीं दिया है।
तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, जितना हो सके उतना इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि बाकी लोगों तक ये वीडियो पहुंच जाए और उनको भी जानकारी पता चल जाए कि भाई ऐसा ऐसा बात है, सैमसंग ऐसा स्मार्टफोन लॉन्च किया है। तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। Thank you so much.